नमस्कार आप देख रहे हैं एम न्यूज में हूँ मोना पटे सीता मडी जीला अंतरगर पर सौनी थाना छेतर के मैलबार गाउं में मार्ग दो भाई और एक मा मिलकर अपनी ही बेटी की हत्या कर दी बताया जाता है कि रागनी महज 18 साल की है और ओ किसी लरके से प्रेम करती थी इसे मा ना खुश थी मा ने अपनी दो बेटे के साथ मिलकर अपनी पुत्री जो 18 साल की रागनी थी उसकी हत्या कर दी और सब को छुपाने के लिए आंगन में ही गढ़ा खो दिया और सब को पनी म और बेटी को दफनाने के बाद दो बेटों के साथ फरार हो रही थी भूते वक्त 7 nouvelles तो प्लेस को पकरने में के प्रैस परापर हो गया रागनी का दो भाए भागने में सफल मज ने पुलिस distractions बहतेजें रूज कर दो मॉएं आज घॉंच उसकी कारण अपनी बेटी की हात्या कर दी और सब को दखना दिया रागनी के पीटा का कुछ समय पहले ही मौत हो गया है रागनी के दो भाई अपनी मा के साथ मिलकर अपनी बेहन का हत्या कर दिया आप बताईए कि क्या प्रेम करना गुना है क्या कोई प्रेम करता है तो उसे जान से मार दिया जाता है क्या समाज का यही इंसाफ है कि अगर कोई प्रेम करे तो उसे जान से मार दे अगर रागनी किसी से प्रेम कर रही थी तो उसे समझाया बुझाया भी जा सक लड़ाओं जाती है जब धरकारे कमारव बीटी बछाओं के नारे के नारे से तो जनता काफी खुश है और दूसरी तरफ अगर बेटी क्रिशी से प्रेम करती है तो बेटी का हत्या कर देते हैं क्या मैं उस अपने दर्सक से पुछना चाहती हूँ मैं उस समार से पुछना चाहती हूँ क्या रागनी का हत्या करना वाजिब था आए दिन प्रेम करती है लड़की ठीक है भागती है प्रेम में और उसे समझाया भुझाया भी जाता है लड़की मान भी जाती है पुछ समय पहले मैंने भी ऐसे 3-4 मामलों में देखा है लड़की आई है 6-7 महिने से अच्छी तरह से फिर से पढ़ाई कर रही है लड़की कहां खराब हुई है क्या प्रेम करना जुर्म है अगर जुर्म है तो प्रेम को क्यों पनपने दिया जाता है हर आदमी प्रेम करता है प्रेम को कौन बढ़ाबा देता है उस पूलिस परसासन से भी मैं सवाल करना चाहती हूँ कि आपक काड मिल जाता है पूलिस इस मामले की सकती से करवाई अगर करे तो इस प्रकार की घटना नहीं घटेगी और मैं उस लरके लरकियों को भी कहना चाहते हूं कि जब आपके उम्र छोटी है जब आप 16 से 20 सल के हैं तो क्या प्रेम करना जरूरी है दोस्ती है दोस्ती किजिए प् कुद के जनम देने वाले माता पिता और आपके भाई बहन आपसे छीन लेते हैं इस परकार आप प्रेम न करें जो घटना आज रागनी के साथ घटा है वो आपके साथ भी घट सकता है पुलिस पर शासन भी अगर इस पर ध्यान दे तो साय घटना कम हो सकता है जब कोई मा अपनी बेटी की गुमसुदगी का रिपोर्ट लेकर आती है तो पुलिस इस मामले में ध्यान भी नहीं देते हैं बहुत जगा ऐसा होता है कि ध्यान नहीं देते हैं और रागनी की मा ने जो किया है वो तो बहुत ही गल्त हुआ है युदि ऐसा प्यार करना अगर जुर्म ह तो साध प्यार कोई क्यों करता लोग प्यार माबाप से भी करते हैं तो माबाप मना क्यों नहीं करते हैं कि तुम से प्यार मत करो लोग अपने भाई भ्रहन से प्यार करते हैं तो फिर उसको क्यों नहीं मना करते हैं कि तुम उसे प्यार नहीं करो अगर एक लरका एक लरकी से इसे प्यार कर लेता है तो क्या उसे जान से मार लेते हैं चलते हैं रागनी के गाओं हम कल और वहां के लोग क्या करते हैं एद भी हम आपको दिखाएंगे कि आखिर रागनी का गाओं जाकर पूरी सच्चाई आपके सामने रूबरू करेंगे उस समय आप बताएं हमें कि आखिर उनसे क्या सवाल करना चाहिए जब गाओं के लोग क्या रागनी के मौत होते हुए नहीं देखे अगर गाओं के लोग रागनी के मौत से पहले पहुँझते तो साद रागनी की जिन्दकी बस सकती थी रागनी महाजर 18 साल की थी रागनी के पिता का मौद पहले ही हो चुका था रागनी अपने दो भाई और एक मा के साथ फरसौनी ठाना छेत्र के मैलबार गाउं में रह रही थी लेकिन एक लरके से प्रेम की संका को लेकर रागनी की मा रागनी के भाई मिलकर रागनी के हत्या कर रागनी के सब को आंगर में ही दफना कर यहां से रफूचकर होना चाहते थे लेकिन गाओं के लोगों के सक्याधार पर रागनी के मा को पकर लिया गया और रागनी का दोनों भाई भाई भागने में सफल रहा फिरहार पूलिस मामले की जार्ज कर रही है, एक तरöप तो मौत की गुटिज सुलज़ा रही है और दूसरी तरफ रागनी के भाई की गिरफतारी के लिए चारों तरफ ढूँड रही है आप रागनी के भाई को क्या सजा होना चाहिए आप एक कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे अक्या जर्म देनी वाली मा अपनी बेटी को मार सकती है क्या लोग का कहना है कि साड़ी दुनिया एक तरफ लेकिन मा कभी भी अपने बच्चों को नुक्सान नहीं पहुचा सकता तो क्या मा ऐसी भी होती है कि बेटी के प्रेम का पता चले तो बेटी के मौत का घात उतर दे अगर एक पिता होता तो लोग कहता है पिता निर्दई होता है लेकिन एक मा भी क्या निर्दई होती है अपनी बेटी को ही मार कर दफना कर और चली गई क्या उसका दिल इतना पत्थर का था आप उस पर क्या करवाई पुलिस करनी चाहिए आप इस पर कमेंट बॉक्स में कम जरूर करे कैमरा परसन हमारे सहयोगी मनिश के साथ मैं मोना पटिर